ये video that is for the graduate student या जो लोग इस टाइम ग्रेजुएशन कर रहे हैं। आफ्टर ग्रेजुएशन अगर अभी आपने कोई प्लान करा है या नहीं प्लान करा है तो ये वीडियो आपको बहुत ही फ़ायदा देगा। सिंपली कहे तो आफ्टर ग्रेजुएशन अगर या तो आप फर्दर स्टडी कर सकते हैं, you have an job opportunities as well. अगर आपको फर्दर स्टडी करना है that mean M S C, M A या एम कॉम करना है तो बेस्ट एंट्रेंस एग्जाम आपके पास कौन कौन से हैं, कौन कौन से टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं, और साथ ही साथ जी आर एफ जो फेलोशिप होता है ड्यूरिंग एम एस सी आप वो एग्ज़ाम दे सकते हो और पी एच डी में एलिजिबल हो जाते हो उस फेलोशिप के लिए, वो मैं डिस्कस करूँगा। साथ ही साथ अगर आपको एम एस सी नहीं करना तो एम ए नहीं करना, M B A, M C A, L L B, B Ed, so many option आपके पास हैं फर्दर स्टडी के लिए। उसी तरह से अगर आपको जॉब लेना है तो आपके पास स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा है। आपके पास T G T, banking, state P C S और U P S C that is I A S और I P S जो ऑफिसर होता है उनका जो पूरा एग्ज़ाम जो पैटर्न होता है, किस तरह का सिलेबस होता है, और ये सारा हम डिस्कस करेंगे। अगर आफ्टर एमएससी आपको assistantprofessor बनना है या scientist बनना है या लेक्चरर बनना है तो ये सारा मैं इस वीडियो में बहुत ही अच्छे से डिस्कस करने जा रहा हूँ।
से पहले कौन से सब्जेक्ट को, कौन से जॉब को एज ए करियर आपको सिलेक्ट करना है, थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। जनरली ग्रेजुएशन में स्टूडेंट जो है ना बहुत ही कंफ्यूज रहता है। इस डायग्राम में देख सकते हो क्योंकि आपके पास बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज, आप पीजी भी करना है तो आपको डिफरेंट फील्ड में आप कर सकते हैं, अगर आपको जॉब करना है तो आप डिफरेंट फील्ड में आप जॉब भी कर सकते हैं। तो आप बहुत ही कंफ्यूज रहता है, तो आप कंफ्यूजन आपका दूर करने के लिए किस सब्जेक्ट को किस जॉब में आपको जाना है थोड़ा सा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। पहले सबसे कुछ गलत तरीके, किसी भी सब्जेक्ट के स्कोप को देख के सिलेक्ट नहीं करोगे, फ्रेंड या फैमिली के रिकमेंडेशन के बेस पे नहीं करोगे और विदाउट इन्फॉर्मेशन आप किसी सब्जेक्ट को सिलेक्ट नहीं करोगे। सबसे पहले स्कोप की अगर बात करें, मान लीजिए आपका ग्रेजुएशन में बॉटनी जूलॉजी केमिस्ट्री कॉम्बिनेशन है और आपका जो सबसे प्लस पॉइंट है, जो सबसे ज़्यादा आता है वो आपको मान लीजिए बॉटनी या जूलॉजी है और केमिस्ट्री आपका सबसे वीक पॉइंट है। किसी फैमिली या फ्रेंड आपसे कह दिया कि यार केमिस्ट्री का ना बहुत ही ज़्यादा स्कोप है, उनके कहने के बेस पे आपने उस सब्जेक्ट को सिलेक्ट करा कि उस सब्जेक्ट में बहुत ही ज़्यादा स्कोप है। आगे होगा क्या, जब आप पीजी करोगे, एमएससी करोगे तो आपका उस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट ही नहीं रहेगा क्योंकि वो सब्जेक्ट आपका वीक पॉइंट है, आपको आता ही नहीं है, टफ लगेगा, आपका नेट एग्जाम भी क्वालिफाई नहीं हो पाएगा। That means automatically उस सब्जेक्ट में आपका स्कोप होने के बावजूद भी आपका जो स्कोप है ना वो ज़ीरो हो जाता है। और ये चीज़ भी याद रखिएगा, किसी भी सब्जेक्ट का जो स्कोप जो होता है ना वो बहुत ही ज़्यादा है, बशर्त ये चीज़ होना चाहिए कि आप उस सब्जेक्ट में कितना अच्छे हो। और यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि कौन से ऐसे तरीके हैं जिसके बेस पे आप सब्जेक्ट को एज ए करियर चूज करोगे। सबसे पहले एप्टीट्यूड, that means आप किस चीज़ में सबसे ज़्यादा अच्छे हो। सेकंड चीज़, आपका अंडरस्टैंडिंग उस सब्जेक्ट में कितना है, आपका इंटरेस्ट कितना उस सब्जेक्ट में है और आपका एम इन लाइफ क्या है सब्जेक्ट में। ये चीज़ यहाँ से ये चीज़ याद रखिएगा। देखिए बॉटनी जूलॉजी केमिस्ट्री हम लोग एग्जाम्पल के तौर पे ले रहे हैं। आपका बॉटनी में जो है ना, बॉटनी सबसे ज़्यादा आपको अच्छा आता है, that means आपका स्किल जो है इस कंपेयर टू केमिस्ट्री, फिजिक्स या जूलॉजी के कंपेरिजन में आपको बॉटनी में आपका स्किल ज़्यादा है और उसका अंडरस्टैंडिंग आपको बहुत ही आसानी से समझ में आता है। That means आपको उस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट भी होगा और आगे जो आपका एम है अगर उस सब्जेक्ट में फुलफिल हो रहा तो that means आप उस सब्जेक्ट को एज ए करियर चूज करोगे।
पर्सनैलिटी, इंटेलिजेंस और फाइनेंस जनरली मैटर नहीं करता, इंफॉर्मेशन नो डाउट बहुत ज़्यादा मैटर।
पहले देख लेते हैं कि अगर आपने फर्दर स्टडी करना है तो आपके पास कौन कौन से बेस्ट अपॉर्चुनिटीज़ हैं। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप साइंस बैकग्राउंड से हो तो ये बेस्ट एग्जाम है आपके लिए, IIT JAM joint admission test for master. इसमें आपका जो एडमिशन टेस्ट जो है ना 20 आई आई टीज़, आई आई एस सी बैंगलोर और अदर जो सेंट्रल इंस्टीट्यूट्स है लाइक एन आई टीज़, उनके लिए ये एग्जाम होता है। और इसमें आपका एलिजिबिलिटी जो होता है B.Sc डिग्री होना चाहिए रेस्पेक्टिव सब्जेक्ट में। यहाँ पे दो तरह के कोर्स होता है, एक मास्टर डिग्री होता है 2 साल का होता है, या इंटीग्रेटेड कोर्स जिसमें आपका मास्टर डिग्री प्लस पीएचडी इंक्लूड होता है। ये एग्जाम जो होता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और कंप्यूटर पे आपको एग्जाम देना रहेगा। और ये जो एग्जाम का पैटर्न जो होता है ना 3 सेक्शन में होता है, section A, section B and section C. Section A में आपका multiple choice question means 1 option आपके पास रहेगा। इसमें आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन 1 मार्क का क्वेश्चन में 10 और 2 मार्क का क्वेश्चन में 20, टोटल 30 मार्क्स का होता है। सेक्शन बी में आपका मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन, इसमें मोर देन 1 ऑप्शन आपका सही होगा। 1 मार्क क्वेश्चन कोई नहीं रहता, आपके 2 मार्क का क्वेश्चन जनरली आपके 2 रहते हैं। और सेक्शन सी आपका न्यूमेरिकल बेस रहेगा जिसमें 1 मार्कर के क्वेश्चन 10 रहेंगे और 2 मार्कर के क्वेश्चन 10 रहेंगे। और टोटल ये जो आपका 100 का होता है, इसमें ये चीज़ याद रखिएगा नेगेटिव मार्किंग भी होती है आपका सेक्शन ए में। और यहाँ पे देखिएगा अगर आप जैम दे रहे हो तो फॉलोइंग सब्जेक्ट में आप दे सकते हो biotechnology, chemistry, economics, physics, mathematical science, environmental science, ये कुछ सब्जेक्ट हैं। मान लीजिए अगर आपको बायोलॉजिकल साइंस या बायोटेक्नोलॉजी से देना तो आपका जो टेस्ट पेपर होगा, अभी मैंने जो पैटर्न बताया उसमें जो क्वेश्चंस आएंगे Biology, Botany, जूलॉजी के क्वेश्चंस रहेंगे, केमिस्ट्री प्लस मैथ्स और फिजिक्स के भी क्वेश्चन रहता है जो कि 10+2 लेवल का रहता है। और कौन कौन से बेस्ट इंस्टीट्यूट्स हैं आपका ये चीज़ भी देख सकते हैं, पहले देख लीजिए। आईआईटी मुंबई, आईआईटी इंदौर से आपका एमएससी कर सकते हो बायोटेक्नोलॉजी में। सेकंड चीज़ आपका जो एमएससी और पीएचडी जो प्रोग्राम होता है मैंने आगे बताया, आईआईएससी बैंगलोर और आईआईटी खड़गपुर में बायोटेक्नोलॉजी के लिए या बायोलॉजिकल लाइफ साइंस के लिए अवेलेबल है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपका क्या होना चाहिए, B.Sc with biology subject means आपका बॉटनी, जूलॉजी। और ये आपके इंडिया के बेस्ट आईआईटीज़ हैं, 10 आईआईटीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी हैं आपके। और नेक्स्ट आपका आता है, अगर आपको आईआईटीज़ में नहीं जानता यूनिवर्सिटी के एग्जाम्स का जो पैटर्न होता है वो किस तरह का होता है। जनरली इसके एलिजिबिलिटी देखें तो एक आप सिंपल ग्रेजुएट होना चाहिए। ये जो प्रोग्राम फॉर मास्टर डिग्री या एम ए एम कॉम के लिए 2 ईयर का प्रोग्राम रहता है। इसमें जो एग्जाम पैटर्न एंट्रेंस एग्जाम होता है किसी भी यूनिवर्सिटीज़ में क्वालिफाई होने के लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जनरली आता है और सब्जेक्ट स्पेसिफिक रहता है। नंबर ऑफ क्वेश्चन जनरली 100 टू 120 रहेगा और यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं होता। और जो आपका एमएससी में जो सिलेक्शन होगा, जो सीट मिलेगा on the base of overall merit, आपके एंट्रेंस एग्जाम में मेरिट के बेस पे मिलेगा। और ये इंडिया के कुछ बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ हैं, ये टॉप 10 यूनिवर्सिटीज़ हैं इंडिया के। देखिएगा आईआईएससी बैंगलोर टॉप पे है, जेएनयू।
that is for humanities background के लिए वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल है। Banaras Hindu university science student के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। जामिया मिलिया इस्लामिया बहुत ही अच्छा ऑप्शन आपके पास। University of Hyderabad, Aligarh Muslim university, उसी तरह से university of Delhi, Mysore university, Punjab university, ये कुछ बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ हैं। बाकी ये सारा जो है ना वो सारे अच्छे हैं। कुछ मैंने यहाँ पे मार्क करा हुआ है, Gujarat university, university of Kashmir, Pondicherry university, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि आपके लिए बेस्ट ऑप्शन अवेलेबल रहेगा। और top entrance exam IIT JAM को छोड़ के आपके पास टीएफआईआर भी है, all India biotechnology common entrance, इसमें आपके 30 पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज़ हैं और इसमें जो आपके क्वेश्चंस आते हैं 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपके आते हैं, ये चीज़ याद रखिएगा। और क्वेश्चन बॉटनी जूलॉजी केमिस्ट्री के रहेगा और उसी के साथ साथ आपके पास कुछ ये टॉप एंट्रेंस एग्जाम है। नेक्स्ट देखते हैं कि ड्यूरिंग एमएससी या अगर आपने मान लीजिए एमएससी करा किसी सब्जेक्ट में तो आप इस एग्जाम को दे सकते हैं। एक्चुअली इनका मेन पर्पस आपको जूनियर रिसर्च फेलोशिप देना और इनका मेन पर्पस है assistantprofessor के लिए जो अपॉइंटमेंट होता है उसके लिए एग्जाम होता है। अगर नंबर ऑफ फेलोशिप की बात करें तो 2135, इसमें आपका eligibility master degree in respective subject and enrol for PhD. That means आप ड्यूरिंग एमएससी भी दे सकते हैं, ये चीज़ नहीं है आप, मगर ये चीज़ यहाँ पे है फेलोशिप को आपको एक्टिवेट करने के लिए आपका पीएचडी में एडमिशन होना मस्ट है। एप्लीकेशन इनका ट्वाइस इन ईयर आता, अभी साइकिल थोड़ा सा चेंज हो गया है ड्यू टू कोविड नाइन्टीन। और जो फेलोशिप जो अमाउंट होता है 31,000 पर मंथ रहता है फॉर इनिशियल 2 ईयर, बाद में आपका अपग्रेड हो जाता है एसआरएफ में जो कि 35,000 पर मंथ है और एनुअल कंटीजेंसी भी मिलता है और ये जो आपका मैक्सिमम 5 ईयर के लिए होता है। इसमें अगर आप पैटर्न देखें तो पार्ट ए में जनरली जनरल रीजनिंग या मैथ्स के क्वेश्चंस रहेंगे जो कि 20 क्वेश्चन, जिसमें से आपको 15 अटेम्प्ट करना है, ईच क्वेश्चन कैरिंग 2 मार्क्स और नेगेटिव मार्किंग आपका 0.5। पार्ट बी में आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक रहता है, 40 क्वेश्चन जिसमें से आपको 35 अटेम्प्ट करना है और आपका question paper sorry each question carrying 2 marks. और पार्ट सी आपका फिर से सब्जेक्ट स्पेसिफिक होता है, इसमें 60 क्वेश्चन में से आपको 25 करना है और each question carrying 4 marks. Overall आपका मेरिट जो है 200 जो मार्क्स के ऊपर से बनता है और इसमें पार्ट बी और पार्ट सी आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक है, आपके सब्जेक्ट से पूछा जाएगा। पार्ट ए आपका मैथ्स और रीजनिंग होता है और इन सब्जेक्ट में सी एस I R exam होता है, chemical science, earth atmospheric oceanography, life science में वो सारे आएंगे, मैथमेटिकल साइंस और फिजिकल साइंस। उसी तरह से फॉर ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड के लिए यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का एग्जाम होता है, that is the UGC NET JRF। ये मैंने आगे डिस्कस करा कितने फेलोशिप है, ये चीज़ भी है। मास्टर डिग्री होना चाहिए इन रेस्पेक्टिव सब्जेक्ट और पीएचडी में इनरोल होना चाहिए। यहाँ पे देखिएगा ये फेलोशिप अमाउंट सेम ही है, एप्लीकेशन मंथ यहाँ पे भी ट्वाइस इन ईयर आता है। यहाँ पे एग्जाम पैटर्न थोड़ा सा डिफरेंट है, पेपर दो सेट में आता है, इसका सी एस I R में तीन सेट था। यहाँ पे फर्स्ट पेपर में आपका टीचिंग एप्टीट्यूड या रिसर्च एप्टीट्यूड आता है जिसके 50 question and each question carrying 2 marks, 100 marks का हुआ। सेकंड जो पेपर आता है आपका सब्जेक्ट, आप जिस सब्जेक्ट हो उसी सब्जेक्ट से आपके क्वेश्चन आएंगे, 100 क्वेश्चन रहेंगे और यहाँ पे आपके 200 मार्क्स। आपको सारे क्वेश्चंस यहाँ पे अटेम्प्ट करना है, सी एस आर में ऐसा नहीं था। आपका ओवरऑल जो रैंकिंग बनता है 300 मार्क्स में से बनता है। और ये चीज़ याद देखिएगा, यहाँ पे कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होता। तो आपके पास क्या-क्या करियर ऑप्शन है आफ्टर क्वालिफाइंग? आप पीएचडी कर सकते हो इंडिया से, अब्रॉड से भी पीएचडी कर सकते हैं, कुछ जगहों पे है। आप टीचिंग प्रोफेसरशिप मींस assistantprofessor के लिए एलिजिबल हो अगर ये एग्जाम आपका क्वालिफाई हो जाता है, आपको फेलोशिप मिलता है। आप प्राइवेट कॉर्पोरेट फर्म्स में जा सकते हो, पब्लिक सेक्टर या साइंटिफिक लेबोरेटरी टेक्नीशियन और साइंटिफिक ऑफिसर भी आप बन सकते हैं। उसी तरह से नेक्स्ट आपके पास है graduate aptitude test for engineering. Generally ये इंजीनियरिंग स्टूडेंट के लिए होता है, मगर एमएससी पास आउट स्टूडेंट भी इस एग्जाम को दे सकता है जो नॉर्मल एमएससी करते हैं। और ये एग्जाम जो है कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन टेस्ट होता है और यहाँ पे भी देखिएगा इस एग्जाम का पैटर्न कुछ इस तरह से होता है। ये कुछ ऑप्शन मैंने फील्ड बताया है जिसमें मान लीजिए अगर बॉटनी में देखिए तो आप डिफरेंट यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस में assistantprofessor के लिए अपॉइंट हो सकते हो, लेक्चरर के लिए। Botanical survey of India, national institute of oceanography, उसी तरह से N B R I, D R D O, triple I M, C D R I, different बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं जहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। उसी तरह से जूलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी, केमिस्ट्री, हर सब्जेक्ट का मैंने पहले आप लोगों को कहा कि उनके अपने स्कोप्स हैं, डिफरेंट फील्ड्स हैं। बस शर्त ये है कि आप उस सब्जेक्ट में आपका होल्ड जो है ना बहुत अच्छा होना चाहिए, आपके पास स्कोप की कोई कमी नहीं है, ये चीज़ याद रखिए। देखिए आफ्टर ग्रेजुएशन आपके पास बहुत सारे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं, तो वन बाय वन हम लोग इनको भी डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपको बहुत ही जल्दी जॉब चाहिए तो आप स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के एग्जाम दैट इज एसएससी से बहुत फेमस है, इसके प्रिपरेशन कर सकते हैं। जनरली यहाँ पे जो रिक्रूटमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट में जितने भी गैजेटेड पोस्ट को छोड़ के जो भी रिक्रूटमेंट होती है ना group B and group C का, उसका रिक्रूटमेंट होता है। और ये एग्जाम जो है फोर टायर में होता है। टायर फर्स्ट जिसे हम प्रीलिम्स एग्जाम कहते हैं, टायर सेकंड जिसे हम मेंस एग्जाम कहते हैं, दोनों में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आता है। ये चीज़ याद रखिएगा, मेन से ये मत सोचिएगा कि इसमें कोई राइटिंग पार्ट आता है। और टायर थर्ड और टायर फोर्थ जनरली कुछ स्पेसिफिक केस में होता है और मैक्सिमम जॉब में आपका ये टायर थर्ड और टायर फोर्थ नहीं होता। टायर फर्स्ट की बात करें तो first of all tier first में सॉरी आपके चार सब्जेक्ट, चार पोर्शन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फर्स्ट जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग आता है, सेकंड जो आपका जनरल स्टडीज से, थर्ड आपका मैथ्स और फोर्थ आपका इंग्लिश। हर सेक्शन में से आपके 25 क्वेश्चंस रहते हैं। टोटल आपका 200 मार्क्स का होता है क्योंकि ईच क्वेश्चन कैरिंग 2 मार्क्स, और इसमें जो नेगेटिव मार्किंग होता है 0.50 टायर फर्स्ट का। फिर आपका टायर सेकंड होता है जिसे हम मेंस एग्जाम कहते हैं। इसमें आपके चार पेपर जनरली यहाँ पे लिखाया गया है। जनरली आपके पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड मैक्सिमम जॉब में सिर्फ ये दो होता है, कुछ स्पेसिफिक जॉब में आपके ये पेपर थर्ड और पेपर फोर्थ होता है, ये यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। मेन चीज आपको पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड, और पेपर फर्स्ट में आपका क्वांटिटेटिव एबिलिटीज जिन मैथ्स आएंगे उसके 100 question, each question carrying 2 marks, 200 marks का। और पेपर सेकंड में आपका जनरली इंग्लिश पूछा जाता है और हम यहाँ पे 200 क्वेश्चंस रहेंगे and each question carrying वन मार्क्स टू हंड्रेड मार्क्स का। और पेपर सेकंड का जो नेगेटिव मार्किंग होता है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 0.50। तो ये चीज़ याद रखिएगा, अगर आपको एसएससी का प्रिपरेशन करना तो आपका रीजनिंग स्ट्रांग होना चाहिए, जीएस स्ट्रांग होना चाहिए और इंग्लिश, इन तीन चीज़ें अगर आपके पास है तो डेफिनेटली। और क्योंकि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के वैकेंसीज ना बहुत ज़्यादा आता है, आए दिन आपको हफ्ते में कोई ना कोई वैकेंसीज आती रहती है। इसके लिए मैं एक पर्टिकुलर आपको साइट बताऊंगा। सेकंड चीज़ है, अगर आपको टीचिंग प्रोफेशन में जाना, टीजीटी लेक्चरर या पीजीटी में जाना, जेएनवी, केंद्रीय विद्यालय, इन सब में एग्जाम, जनरली ये जो रिक्रूटमेंट इनका अपना अलग अलग बोर्ड रहता है और ये चीज़ याद रखिएगा। मगर इस एग्जाम को क्वालिफाई टीजीटी पीजीटी टीचर बनने के लिए आपका बीएड और सीटेट का होना कंपलसरी है। जनरली मैंने देखा कि बच्चे लेक्चरर बनने के लिए जनरली स्टेट्स में क्या होता है, बीएड जो है वो कंपलसरी नहीं होता, मगर सेंट्रल गवर्नमेंट में आपको पीजीटी लेक्चरर बनने के लिए आपका बीएड होना भी मस्ट है, प्लस आपका सीटेट होना अनिवार्य है। और ये जो आपका सीटेट जो एग्जाम होता है ना, इसका सिलेबस देख सकते हो, चाइल्ड डेवलपमेंट, मैथमेटिक्स, दो लैंग्वेज आपके होने चाहिए और इन्वायरमेंटल स्टडीज। टोटल 150 का क्वेश्चन रहता है और 100 क्वेश्चन कैरिंग 1 मार्क्स, 150 मार्क्स का। और जब ये आपका सीटेट क्वालिफाई हो जाए और आपका बीएड होना, तब आप कोई भी वैकेंसी आती है टीजीटी या पीजीटी का, उस एग्जाम को आप भर सकते हैं, otherwise you are not eligible. तो टीजीटी का जो एग्जाम होता है वो एग्जाम तभी दे सकते हैं जब आपका सीटेट और बीएड हो। तो इसमें दो पेपर में आपका क्वेश्चंस आएंगे, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड। पेपर फर्स्ट में general English, general Hindi, marks distribution मैंने यहाँ पे दिया हुआ है। पेपर सेकंड में जनरल नॉलेज, रीजनिंग और आपका कंप्यूटर भी आता है। जब ये आपका टीजीटी आपका 150 में से अगर आपका यहाँ पे मार्किंग अच्छा आता है तो आपका इंटरव्यू कॉल आ जाता है। इंटरव्यू कॉल जनरली 30 टू 40 होता है। उसी तरह से पीजीटी का भी मैंने बताया, पेपर फर्स्ट रहेगा जो कि सेम रहता है टीजीटी की तरह, मगर पेपर सेकंड थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि पीजीटी हम लोग को पता है लेक्चरर का होता है, तो यहाँ पे सब्जेक्ट के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आता है। 80 क्वेश्चंस आपके सब्जेक्ट्स पे, 150 में से 80 क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट के रहेंगे। तो अगर आपका सब्जेक्ट अच्छा होगा तो आप इस एग्जाम में बहुत अच्छा कर सकते हैं। और जब आप ये मेंस एग्जाम आपका एग्जाम सॉरी पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड आपका अच्छा हो जाए, उसके बेस पे आपका मेरिट बनता है, फिर आपका इंटरव्यू कॉल आता है, फिर ओवरऑल सिलेक्शन आपका इंटरव्यू प्लस ये पेपर जुड़ के आपका सिलेक्शन होता है। फिर आपका एक आता है after graduation you can for for the banking exam. और बैंकिंग एग्जाम आपके दो के दो पोस्ट के लिए होता है, प्रोबेशनरी ऑफिसर और क्लरिकल पोस्ट के लिए। और यहाँ पे ये एग्जाम जो होता है यहाँ पे तीन सेट में होता है, प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू। और ये जो आपका प्रीलिम एग्जामिनेशन का जो स्टिल सिलेबस है, फर्स्ट आपका इंग्लिश, फिर सेकंड न्यूमेरिकल एबिलिटी, तीसरा reasoning, means numerical mean maths. देखिए क्वेश्चन पैटर्न टोटल कितने क्वेश्चन रहते हैं, 100 और मैक्सिमम मार्क्स 100, और ये टाइम अलाउड भी दिया हुआ है। जब आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई हो जाए फिर आपका मेंस एग्जाम होता है। मेंस एग्जाम में आपका जीएस आता है, जनरल इंग्लिश आता है जिसके 40 क्वेश्चंस रहेंगे, रीजनिंग के 50 क्वेश्चन, फिर आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, फिर से मैथ्स आया आपके 50। ओवरऑल आपका 200 मार्क्स का ये आ, वो मैक्सिमम मार्क्स का होता है। फिर जब क्लरिकल पोस्ट के लिए तो आपका मेंस के एग्जाम के मेरिट के बेस पे आपका रिक्रूटमेंट हो जाता है, बट फॉर पीओ पोस्ट आपको आपके फिर इंटरव्यू के लिए कॉल आता है ऑन द बेस ऑफ आपका मेंस एग्जाम के मेरिट के बेस पे, और इंटरव्यू यहाँ पे 100 मार्क्स का रहता है। नेक्स्ट आपका है UPSC, that is the public service commission की जो एग्जाम्स होता है। अगर आपको पीसीएस ऑफिसर बनना है, आईएएस ऑफिसर बनना है, आईएफएस ऑफिसर बनना है, तो ये एग्जाम जो है जनरली यूपीएससी कंडक्ट करता है और ये एग्जाम तीन सेट में होता है, प्रीलिम, मेंस और इंटरव्यू। प्रीलिम जनरली क्वालिफाइंग होता है, जब आपका क्वालिफाइंग हो जाए तभी आप मेंस दे पाओगे। Prelims generally consist of two paper, जिसमें आपका एक सेट आता है जनरल स्टडीज जो कि 200 मार्क्स का आता है, और सेकंड आपका एप्टीट्यूड टेस्ट आता है सी सेट जिसे हम लोग कहते हैं, वो भी 200 मार्क्स का आता है। सी सेट जो है ना वो क्वालिफाइंग नेचर है, और जो आपका जनरल स्टडीज के बेस पे प्रीलिम्स का मेरिट बनता है, और ये दो सेट अगर आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई हो जाए, नेक्स्ट आपका आता है मेंस। फिर यहाँ पे देखिएगा मेन एग्जाम्स जो आपका आईएएस का जो या यूपीएससी का जो होता है, it consist of nine paper. दो आपके क्वालिफाइंग पेपर हैं जो कि आपके मेरिट में नहीं जुड़ेगा सिलेक्शन में, और सात आपके क्या कौन से पेपर हैं मेरिट के, सॉरी ये जो सेवन पेपर हैं ये आपका मेरिट डिसाइड करेगा। और यहाँ पे जो क्वालिफाइंग पेपर जो होता है, एक आपका यहाँ पे paper A that is the language होता है, 18 लैंग्वेजेस आपका इनलिस्टेड है एट शेड्यूल में, वहाँ से आपको एक सिलेक्ट करना है जो कि 300 मार्क्स का, और पेपर भी आपका इंग्लिश आता है, ये मैट्रिकुलेशन स्टैंडर्ड का आता है, उतना आपको नहीं टेंशन लेना। और यहाँ पे ये चीज़ याद रखना, ये क्वालिफाइंग है, ये आपके बाद में जॉब के लिए या मेन मेरिट में नहीं जुड़ेगा। सेकंड जो पेपर आपका आता है मेंस में, that is the merit ranking, उसमें पेपर फर्स्ट आपका ऐसे आता है, paper second general studies first जिसमें आपका हिस्ट्री आता है मेन और ज्योग्राफी, जीएस सेकंड में आपका मेंस आता है पॉलिटी, और जीएस थर्ड में आपका science and technology environmental science आता है, और जनरल जीएस फोर्थ में आपका इंटीग्रिटी और एप्टीट्यूड आता है। और पेपर फिफ्थ के बाद पेपर सिक्स और जो सेवन होता है ना वो ऑप्शनल सब्जेक्ट्स होते हैं। आपका मान लीजिए ऑप्शनल सब्जेक्ट जो भी हो उसके दो पेपर होंगे, एंड हर पेपर का पेप, जो मेन का जो मेरिट रैंकिंग उसमें 250 मार्क्स का होगा, और यही आपका मेन डिसाइड करता है बाद में इंटरव्यू कॉल के लिए। और these are the some optional subject which are available for UPSC examination. इसीलिए मैंने कहा कि सब्जेक्ट इन्फॉर्मेशन बहुत ही ज़रूरी है। मान लीजिए आपको आईएएस ऑफिसर बनना है और, और आपने ऐसे एक सब्जेक्ट को चूज करा जो कि इस लिस्ट में है ही नहीं, तो आप कैसे बनोगे, आपके लिए बहुत दिक्कत होगा। इसीलिए आपका इन्फॉर्मेशन होना बहुत ही मस्ट है, ठीक है। तो ये ऑप्शनल सब्जेक्ट है, मैंने यहाँ पे ये डिस्कस करा ना, ये दो जो सब्जेक्ट है ना, दो जो ऑप्शनल सब्जेक्ट, इसमें से आपको एक सिलेक्ट करना है, उसी के दो पेपर होंगे। सॉरी, ये जो ऑप्शनल सब्जेक्ट हैं इसमें से आपको एक सिलेक्ट करना है, उसी के
दो पेपर होंगे, paper first and paper second. आप अगर मान लीजिए आपने जूलॉजी सिलेक्ट करा तो जूलॉजी के दो पेपर आएंगे and each paper containing carrying 250 marks. फिर आपका इंटरव्यू होता है that is of 275 marks. और जनरली जो आपका मेरिट बनता है that is the grand total, आपका मेंस एग्जाम का मेरिट रैंकिंग जैसे कि 250 मार्क्स का था, सात आप पेपर थे आपके 1750 मार्क्स प्लस इंटरव्यू का आपका मार्क्स जुड़ के ओवरऑल आपका मेरिट रैंकिंग बनता है। अगर आप मेरिट में फॉल करते हो you will become an IAS officer या आईपीएस ऑफिसर। जनरली कुछ बच्चे हेजिटेट करता कि मेरा इंटरव्यू अच्छा नहीं जाता, तो इंटरव्यू के मार्क्स बहुत ही कम है। नेक्स्ट है आपका, अगर आपको assistantprofessor बनना है और ये चीज़ पता कि ये एग्ज़ाम भी यू, यूपीएससी या पीएससी कंडक्ट कराता है, कि किसी भी यूनिवर्सिटीज़ या कॉलेज के में आपको assistantprofessor बनना है और कुछ केस में हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट भी कंडक्ट कराता है। इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, आपका एमएससी प्लस सीएसआईआर नेट या यूजीसी नेट होना अनिवार्य है। ये चीज़ याद रखिएगा, जेआरएफ ना भी हो चल जाएगा, मगर आपका नेट होना ज़रूरी है। जेआरएफ में आपको सिर्फ फेलोशिप मिलता है। और ये चीज़ भी याद रखिएगा, ये पहले 2021 में था, but due to Covid nineteen PhD degree जो है ना, अगर आपको यूनिवर्सिटी में assistantprofessor बनना है तो आपका पीएचडी डिग्री भी होना मस्ट है आफ्टर वन सेवन टू एक सात दो हज़ार तेईस के बाद। और हम लोग जानते हैं कि assistantprofessor की सैलरी बहुत ही अच्छा रहता है, ये तो बेसिक सैलरी इसमें आपका सारा जुड़ के लगभग सेवेंटी टू एटी थाउजेंड से एक assistantprofessor की जो सैलरी है वो स्टार्ट होती है। सिलेक्शन जो प्रोसीजर इसमें होता क्या है, यहाँ पे भी आपका एग्जाम एग्जाम होता है जनरली हर जगह। पार्ट फर्स्ट में आपका जनरल स्टडीज़ होता है जिसके 30 क्वेश्चन रहेंगे 60 मार्क्स का। पार्ट सेकंड जो है मान लीजिए सब्जेक्ट स्पेसिफिक रहता है, आपको, आपको बॉटनी से देना है, जूलॉजी से देना है, तो उसके 70 question and each question carrying 2 marks 140 का। ओवरऑल 200 में आपका यहाँ पे मार्क्स है, उसके बेस पे आपको इंटरव्यू कॉल आता है और इंटरव्यू कॉल जो है 30 मार्क्स का है। फिर आपका जो मेन सिलेक्शन जो होता है आपका ये एग्जाम जो आपका एग्जाम हुआ है 200 में से आपको जितना प्लस इंटरव्यू में जितना मिले उसके बेस पे आपका सिलेक्शन जो है वो होता है। सेकंड चीज़, if you want to become an scientist, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर आपको बॉटनी में साइंटिस्ट बनना तो जनरली जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन मास्टर डिग्री ही होता है, मगर ये चीज़ याद रखिएगा डिजायरेबल क्वालिफिकेशन जो साइंटिस्ट के लिए पीएचडी डिग्री माना जाता है, तो आपको पीएचडी करना मस्ट है अगर आपको साइंटिस्ट बनना है, ये चीज़ याद रखिएगा। These are essential qualification कुछ सब्जेक्ट का दिया हुआ है। तो इसका प्रोसीजर क्या होता है, एक सबसे पहले एज लिमिट आपका 25 ईयर से अबव होना चाहिए और 35 ईयर्स के नीचे होना चाहिए। पे स्केल assistantprofessor के बराबर ही है। सिलेक्शन प्रोसीजर इसका क्या होता है, on the base of written examination followed by personal interview. कुछ जगह पे मे बी सिर्फ इंटरव्यू होता है, ये चीज़ याद रखिएगा। यहाँ पे जो क्वेश्चंस आते हैं, जनरली एक एग्जाम हुआ था अभी, तो उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन 100 रहता है, each question carrying 4 marks, 400 marks का। तो आपका जो सिलेक्शन होता है ये रिटन एग्जाम प्लस आपके इंटरव्यू बेस पे होता है। इंटरव्यू का जनरली 30 टू 40, सॉरी यहाँ पे जो इंटरव्यू के मार्क्स हैं that is कुछ साइंटिस्ट के लिए हायर रखा हुआ 70 मार्क्स। फिर आपका जो सिलेक्शन जो।